Welcome everyone to this brand new video right here. और आज इस वीडियो के अंदर हम ये वाली लेआउट बनाने जा रहे हैं अपार्टमेंट करके। So it's a beautiful looking website right here. आप नीचे आएंगे इस तरीके से आपको हीरो एरिया मिलेगा, नीचे आएंगे तो ये वाला एरिया मिलेगा और बाकी बहुत ही ब्यूटीफुल लुकिंग website है। यहाँ पे आपको मल्टीपल गैलरी मिलेगी और this will be completely responsive. तो राइट क्लिक करके अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करता हूँ और अगर इसको मैं छोटा करता हूँ तो आप देखोगे ये कम्प्लीटली मोबाइल रिस्पॉन्सिव यहाँ पर है, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी ये website यहाँ पे आपको मिलेगी। This will be completely mobile responsive और you will going to enjoy the making of this layout, ठीक है। तो बहुत ही मस्त होने वाला है और बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें सीखने को मिलेगी। And guys before starting this video is sponsored by Code Easy Academy. Code Easy Academy एक मेरे द्वारा इनिशिएटिव है जहां पे मैं आपको हेल्प करना चाहता हूं to learn to code and start your career in IT industry. Therefore I am having a free training जहां पे मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे अपना Web Development Career start कर सकते हैं इन जस्ट 90 डेज। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करके आप रजिस्टर कर लीजिए। And let's begin. तो सबसे पहले मैं अपने कोड एडिटर में जाऊंगा और कोड एडिटर में जाके मैं अपना बॉयलर प्लेट ले लूँगा। यहाँ पे टाइटल हमारा होगा अपार्ट अपार्टमेंट, ठीक है, अपार्टमेंट हमारा टाइटल होगा। अब यहाँ पे मेरे पास कुछ लिंक्स हैं तो वो लिंक्स को मैं यहाँ पे कॉपी कर दूंगा। एक तो फॉन्ट ऑसम है और एक मेरा फॉन्ट ऑसम है और फॉन्ट्स है, ठीक है। फॉन्ट से ऐड करके मैं फॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे एक लिंक करूँगा और इसमें CSS और स्टाइल डॉट CSS को मैं यहाँ पे लिंक करूँगा। और सबसे पहले जो चीज़ हम यहाँ पे लिखेंगे that will be the header part. तो उसके लिए मैं सबसे पहले एक नेव करके डिव बनाऊंगा, ठीक है, और इसकी जो क्लास है वो मैं दे दूंगा फ्लेक्स। उसके बाद इसके अंदर एक मैं डिव बनाऊंगा लोगो बॉक्स करके, मैं यहाँ पे एक डिव बनाऊंगा और h2 यहाँ पे होगा अपार्टमेंट, ठीक है, ये मेरा h2 हो जाएगा। इसके बाद इसके अंदर मैं एक और डिव बनाऊंगा जिसका नाम होगा मेन्यू और उसके अंदर मैं आईडी भी ले लूँगा और आईडी होगी मेन्यूज, ठीक है। और इसके अंदर मैं लूँगा एक यूएल जिसकी क्लास होगी फ्लेक्स और इसके अंदर मैं li ले लूँगा, ठीक है। और li के अंदर सबसे पहला मेरा होगा होम, फिर होगा अबाउट, फिर होगा अपार्टमेंट, ठीक है, उसके बाद फिर होगा एजेंट, उसके बाद होगा कॉन्टेक्ट अस, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे मेन्यू वाला पार्ट होगा, ठीक है। तो ये वाला मेन्यू वाला पार्ट करने के बाद हम नीचे जाएंगे और उसमें डॉट बी टी एन और बॉक्स को यहाँ पे टारगेट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे लेंगे फ्लेक्स और यहाँ पे एल आई लेंगे, ठीक है। एल आई के अंदर होगा जॉइनस और उसके बाद नेक्स्ट एल आई होगा जिसकी हम क्लास दे देंगे येलो, क्योंकि इसको हमें येलो करना है, ठीक है। हाँ सॉरी डिव हो गया यहाँ पे, इसको एल आई कर देते हैं। लास्ट वीडियो में भी हमने ये गड़बड़ की थी कि उसमें भी हमारा आ, ये हो गया था, ठीक है। तो गेट स्टार्टेड हम यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा बटन बॉक्स हो गया और बटन बॉक्स के बाद बटन बॉक्स के नीचे हम फाइनली एक, एक स्पैन ले लेंगे, ठीक है। और इस स्पैन की जो क्लास हो जाएगी that will be toggle B T N, ठीक है। और इसको हम कर लेंगे on click equal to toggle और यहाँ पे हम ले लेंगे एंड हैश nine double seven six. तो ये हमारा अब यहाँ तक हमने सारा काम हमारा कंप्लीट हो चुका है और this is it, that's it, ठीक है। ये सारी चीज़ हमारी कंप्लीट हो चुकी है। हमारा जो हेडर वाला पार्ट है वो हमने बना लिया है। अब मैं इसको गो लाइव करता हूँ एंड लेट्स सी कि ये हमारा कैसा यहाँ पे दिखाई देता है। तो it's really simple right here और बहुत ही सिंपल सी यहाँ पे मुझे एक हमारा नेविगेशन वाला जो पार्ट है वो हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। बट अभी सिर्फ ये शुरुआत है, अभी बहुत सारा कंटेंट हमको नीचे आकर लिखना है। I will start with the banner. Banner से मैं स्टार्ट करूँगा। सबसे पहले मैं एक डिव बनाऊंगा जिसका नाम होगा टू सेक्शन, ठीक है। टू सेक्शन के नाम से मैं एक डिव बनाऊंगा। यहाँ पे होगा फ्लेक्स और इनर, फ्लेक्स और इनर होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक मैं डिव बनाऊंगा लेफ्ट और उसके बाद मैं एक एच वन बनाऊंगा, find your new B R लेंगे यहाँ पे modern apartment, find your new modern apartment, ठीक है। ये हमारा एच वन हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे हम एक और डिव लेंगे जिसका नाम होगा सर्च, है ना, और इसकी क्लास का हम नाम लेंगे लक्स शेडो, ठीक है, और फ्लेक्स हम यहाँ पे दे देंगे। यहाँ पे एक इनपुट होगा, इनपुट की जो बटन होगी एस बी टी एन, ठीक है, क्लास जो है हम वो एस बी टी एन करके दे देंगे। टाइप हमारा टेक्स्ट ही होगा और आई थिंक दैट्स इट. और यहाँ पे हम एक प्लेस होल्डर भी दे देंगे, ठीक है। प्लेस होल्डर हमारा हो जाएगा सर्च लोकेशन, सर्च लोकेशन, ठीक है। Next will be will gonna create a button और यहाँ पे हम डॉट सर्च B T N करेंगे और एक और क्लास हम यहाँ पे लगाएंगे एस बी टी एन, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे बटन हो जाएगा और इसमें हम इसका जो कंटेंट होगा, बटन का जो नेम होगा दैट विल बी सर्च, ठीक है। तो ये हमारा यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब मैं नीचे आऊँगा और आई थिंक टू सेक्शन, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ जो होगी फिर that will be hero image, ठीक है। तो डॉट यहाँ पे हीरो इमेज मैं लूँगा, ठीक है। और हीरो इमेज के अंदर मैं यहाँ पे हीरो इमेज इन्फो ले लूँगा। सबसे पहले एक और डिव लूँगा, हीरो इमेज इन्फो, ठीक है। हीरो इमेज इन्फो ले लूँगा और यहाँ पे हो जाएगा फ्लेक्स और यहाँ पे डॉट इन्फो और यहाँ पे हो जाएगा फ्लेक्स, ठीक है। और एक स्पैन लूँगा dot F A F A phone info icon और उसके बाद जो पी है that will be triple zero one two three dash four five six seven, ठीक है। तो ये इन्फो फ्लेक्स वाला हमारा हो गया। अब एक और हम इन्फो फ्लेक्स बनाएंगे, तो मैं क्या करूँगा कि सेम ही लगभग कंटेंट है तो मैं इसको यहाँ पे कॉपी कर लूँगा, है ना। और यहाँ पे एफ ए फ़ोन की जगह यहाँ पे मैं मैप मेकर डाल दूंगा, not maker sorry, that will be marker, और इन्फो आइकन ऐसे रहने दूंगा। और यहाँ पे ये जो नंबर लिखा है इसकी जगह मैं लिख लूँगा मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो ये हमारा ये वाला कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। Two section area I think we have completed the two section area right. इसको मैंने सेव किया, यहाँ जाके मैं इसको देखता हूँ तो आप देखोगे कुछ इस तरीके का हमारा कंटेंट यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट कंटेंट हम लेंगे that will be the company area, है ना। तो मैं इसको यहाँ पे एंड हो रहा है तो मैं इसके बाद यहाँ पे मैं एक्चुअली यहाँ पे इसको कमेंट आउट भी करते जाता हूँ साथ, ताकि मुझे पता रहे कि कहाँ से कौन सा सेक्शन स्टार्ट हो रहा है। It's always better to comment out. सबसे पहले मैं लूँगा कंपनी, है ना, और यहाँ पे इनर और फ्लेक्स, ठीक है। उसके बाद डॉट लेफ्ट और एच वन, ठीक है। एच वन के अंदर हम लेंगे आवर्स कंपनी, है ना, और यहाँ पे बी आर हम ले लेंगे और बी आर के बाद यहाँ पे हो जाएगा स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स हम यहाँ पे ले लेंगे, that will be the H one part right here, ये लेफ्ट वाला हो जाएगा। और यहाँ पे हम एक पी ले लेंगे और पी के अंदर लॉरम इप्सम वाला कंटेंट डाल देंगे। तो I have my content written right here, वो मैं डाल दूंगा। और उसके बाद हमें एक और लाइन ब्रेक यहाँ पे चाहिए और उसके बाद हम वापस से एक और जो पी टैग है उसको एज इट इज़ ऊपर वाला जैसा है वैसा ही है, तो उसको हम यहाँ पे इस तरीके से ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हमारा डिव क्लोज होता है और यहाँ पे नेक्स्ट आके हम डॉट राइट वाला एरिया बनाने लगेंगे। राइट वाले एरिया में हम यहाँ पे फ्लेक्स ले लेंगे और फ्लेक्स के बाद डॉट बॉक्स हम यहाँ पे ले लेंगे। बॉक्स के अंदर सबसे पहले हम लेंगे एक एच वन, एच वन के अंदर सेवन फोर्टी फाइव, ठीक है, ये हमारा रहेगा। और उसके बाद एक एच थ्री होगा और ये अपार्टमेंट्स, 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 ठीक है, ये हमारा बॉक्स हो जाएगा। और इसी तरीके से हमें मल्टीपल बॉक्सेस चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ पे कॉपी कर लूँगा। वी नीड फोर बॉक्सेस, तो एक तो हमारा ऑलरेडी है, दो तीन चार, ठीक है। इसके अंदर मैं जो नंबर्स हैं वो चेंज कर दूंगा, that will be three thousand. यहाँ पे हो जाएगा क्लाइंट्स, ठीक है, और क्लाइंट्स हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे फोर्टी एट हम यहाँ ले लेंगे और ये हो जाएगा हमारा एम्प्लॉइज़, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन और ये हो जाएगा अवार्ड्स, ठीक है। तो ये हमारा एरिया यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब इसको मैं जाकर ऊपर यहाँ पे जाके इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देखोगे कि ये कंटेंट हमारा यहाँ तक आ गया है। अब इसके बाद मैं अपार्टमेंट्स की शुरुआत करूँगा, ठीक है। अपार्टमेंट्स की हम शुरुआत करेंगे, तो मैं नीचे आऊँगा और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अपार्टमेंट्स, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक डिव बनाऊंगा जिसका नाम होगा अपार्टमेंट्स, अपार्टमेंट्स, ठीक है। और इसके अंदर सबसे पहले मैं लूँगा डॉट इनर, इनर के अंदर एक डॉट टेक्स्ट करके डिव बना लूँगा और उसके बाद एक एच वन करके डिव यहाँ बना लूँगा, ठीक है। और I have the text already copied, तो वो मैं यहाँ पे सीधे इसको यहाँ पे इस तरीके से डाल दूंगा, ओके। तो ये हमारा टेक्स्ट हो गया है। और टेक्स्ट के बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे लेंगे एक अपार्टमेंट बॉक्स, अपार्टमेंट बॉक्स लेंगे और यहाँ पे हम फ्लेक्स इसको ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे डॉट इमेजेस करके हम आ, लेंगे और इमेजेस करके आईएमजी हम यहाँ पे ले लेंगे, एसआरसी हो जाएगा images slash I M G one dot J P G. और उसके बाद यहाँ पे एक डिव लेंगे डिटेल्स, ठीक है, एच फोर ले लेंगे, H four will be random street, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, so don't I don't have to write random street apartment, ठीक है। इसके अंदर हम एक और डिव लेंगे जिसका नाम होगा डिटेल्स, ठीक है, और sorry this will be the D details, details, ठीक है। और डिटेल्स के अंदर हम, ओके सॉरी गाइस, एक्चुअली ये तो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, है ना, so we don't need to create this again. After writing so much of code even I get confused sometimes, ठीक है। तो एच फोर तो हमारा बन ही चुका है, उसके बाद हमें प्राइस बनाना है, ठीक है, प्राइस बनाना है, प्राइस। तो यहाँ पे हम लेंगे डॉट प्राइस, है ना, और यहाँ पे हम लेंगे फ्लेक्स और उसके बाद डॉट लेंगे पी लेफ्ट, पी लेफ्ट, ठीक है। और यहाँ पे हम एच थ्री ले लेंगे, ठीक है, और that will be dollar thirty five hundred, ठीक है, थर्टी फाइव हंड्रेड हम यहाँ पे एच थ्री ले लेंगे। और इसके अंदर पी लेफ्ट के अंदर हमने इसको लिया है, ठीक है, फाइन। फिर हम लेंगे पी राइट, है ना, डॉट पी। गाइज ये जो इसका स्ट्रक्चर है ये थोड़ा सा आपको डिफ़िकल्ट लग सकता है, ठीक है, और थोड़ा सा ऐसा लग सकता है कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें अभी हम कर रहे हैं, बट धीरे धीरे आप इसको करेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। एफ ए शॉवर हम यहाँ पे कर लेंगे और एक और हम यहाँ पे क्लास लगाएंगे दैट विल बी फैसिलिटी, ठीक है। और इस स्पैन के अंदर हम एक एच फोर लगाएंगे, ओके, एच फोर, और इसमें टू बी ए हम यहाँ पे कर देंगे, ठीक है। तो ये एक हमारा स्पैन हो जाएगा और एक और हम नया स्पैन लेंगे, dot span dot F A ले लेंगे, उसके बाद एफ ए कार हो जाएगा और उसके बाद फैसिलिटी हो जाएगी, ठीक है। और इसके बाद एच फोर ले लेंगे, टू बी डी हम यहाँ पे ले लेंगे, ठीक है। तो आई थिंक हमारा ये सारा जो कंटेंट है वो कंप्लीट हो चुका है, प्राइस फ्लेक्स से लेके तो यहाँ तक। एंड let me सी हमारा इमेजेस वाला जो है वो कहाँ तक आ रहा है। तो आप देखोगे कि हमारा बहुत सारा कंटेंट जो है वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे बहुत सारा कंटेंट आपको यहाँ पे विजिबल होगा, ठीक है। तो बेसिकली इतना ये सारी चीज़ें इतनी कम से कम आपको रखनी ही पड़ेगी in order to see the required results, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब मुझे मल्टीपल इमेजेस वाले टैग चाहिए, इसको मैं सेव करके पहले देख लेता हूँ। तो आप देखोगे कि कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर मुझे मिल गया है, बट ये मुझे सिंगल नहीं चाहिए, ये मुझे मल्टीपल चाहिए। तो उस मल्टीपल के लिए मुझे क्या करना होगा, मैं इसको कॉपी कर सकता हूँ। देखो ये वाला जो इमेजेस वाला, ये वाला जो एरिया है ना, इसमें इसको मैं कॉपी कॉपी कर सकता हूँ और इसके अंदर थोड़ा थोड़ा ही कंटेंट फिर बाद में चेंज होगा, है ना। तो मैं इसको कॉपी करके इसके अंदर का जो कंटेंट है वो बाद में चेंज कर दूंगा। तो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ और एक, ठीक है, लेट मी सी कितनी कितने इसमें हमारे आइटम्स है टोटल, एक, आ, दो, तीन, चार, पाँच, छः, let me see check here, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, टोटल छः है, ठीक है। तो एक हुआ ये, ये दूसरा हुआ, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा और ये छठा, ठीक है। तो कंप्लीट ऑफ सिक्स इसकी कॉपीज हमने बना ली है और वन बाय वन हम क्या करेंगे, इसके अंदर की इमेजेस जो हैं और जो कंटेंट जो है वो हम यहाँ पे चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं सेकंड वाले में जाता हूँ और इसके अंदर हम ले लेंगे I M G to, ठीक है। और रैंडम स्ट्रीट वगैरह नाम हम ये रहने देंगे और बाकी सारी चीज़ें हम सेम ही रहने देंगे। बेसिकली हम यहाँ पे चेंज करेंगे इमेजेस, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे ले लेंगे I M G three, उसके बाद यहाँ पे I am G four, उसके बाद हम ले लेंगे again I M G three, I M G three, ठीक है। और फिर ले लेंगे हम I M G, just a second, I M G three, I M G one और I am G four ले लेंगे, ठीक है। इसको मैंने किया सेव। यहाँ जाके मैं इसको देखता हूँ तो आप देखोगे कि मुझे कुछ इस तरह की इमेजेस यहाँ पे देखने को मिल रही है, सॉरी यहाँ पे, ठीक है, कुछ इस तरह की इमेजेस यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। तो हमने कुछ इमेजेस यहाँ पे रिपीट कर दिए, बट दैट्स कम्प्लीटली फाइन, क्योंकि हम यहाँ सिर्फ आ, सीखने के लिए देख रहे हैं, तो इट्स कम्प्लीटली फाइन अगर सेम भी हो तो that will gonna work out, ठीक है। तो ये हमारी सारी इमेजेस है, है ना, और इतना हमने कंप्लीट कर दिया। अब हमें क्या बच रहा है, अब हमें ये वाला पार्ट बच रहा है लास्ट, ठीक है। तो सिर्फ इसको हमें यहाँ पे कंप्लीट करना है, है ना। तो अब मैं जाऊँगा अपने कोड एडिटर पे और कोड एडिटर में इमेजेस के बाद एक और डिव जहाँ ये क्लोज होता है, लेट मी सी कि ये क्लोज कहाँ हो रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, अगर आप इसके अंदर गड़बड़ करते हो तो फिर बहुत इश्यूज हो सकते हैं, ठीक है। तो ये अपार्टमेंट वाला, अपार्टमेंट्स वाला जो डिव है ये क्लोज हो रहा है सबसे लास्ट में, बट लेट मी चेक कि हमें अपार्टमेंट, आई थिंक हमें अपार्टमेंट के अंदर ही करना है, इसके बाहर नहीं करना है। लेट मी क्विकली चेक कि हम अपार्टमेंट के अंदर से ही करेंगे या बाहर से करेंगे, ठीक है। आ, हम अपार्टमेंट के अंदर ही इसको कंप्लीट करेंगे, है ना। तो सर्च पार्ट वाला, आ, इसके बाद हमारे कितने डिव क्लोज हो रहे हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। आ, एक दो तीन चार, और एक और डिव हमें यहाँ पे इंक्लूड करना है और इसके अंदर हमें बनाना है, ठीक है। डॉट सर्च पार्ट, ठीक है, और यहाँ पे हम ले लेंगे फ्लेक्स, और उसके बाद यहाँ पे डॉट सर्च बॉक्स हम यहाँ ले लेंगे और यहाँ पे भी ले लेंगे हम फ्लेक्स, ठीक है। और उसके बाद एक एच फोर लेंगे हम यहाँ पे, और एच फोर के अंदर हम क्लास जो है वो दे देंगे सर्च, और ये हो जाएगा टेक्स्ट, ठीक है, एच फोर के अंदर। और इसके बाद हम लेंगे एक स्पैन, है ना। स्पैन की जो क्लास होगी that will be F A, F A search, ठीक है, और एस ए आर करके हम इसकी क्लास दे देंगे। और स्पैन हमारे यहाँ ख़त्म हो रहा है, और आई थिंक ये एच फोर के अंदर है ना, तो हम यहाँ पे ले लेंगे सर्च लोकेशन, ठीक है, ये हमारा एच फोर हो गया। और उसके बाद dot S A R B T N कर दो, ठीक है, और यहाँ पे इसको सर्च कर दो। ओके, सॉरी एक्चुअली ये है ना, ये डिव नहीं होगा, this will be button, this will be button, ठीक है। तो इस डिव के अंदर, और नेक्स्ट हम एक और डिव बनाएंगे जिसका नाम हम लेंगे व्यू, है ना, और यहाँ पे एच फोर हम लेंगे, एच फोर होगा ऑल अपार्ट, ऑल अपार्टमेंट्स, ठीक है। तो I think this is enough. और हम नीचे आकर, नीचे आकर जे एस, सॉरी स्क्रिप्ट लगाएंगे और स्क्रिप्ट लगाएंगे और एस आर सी यहाँ दे देंगे और J S slash script dot J S हो जाएगा, ठीक है। तो इसको करेंगे हम यहाँ पे सेव, और सेव करने के बाद अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ तो आप देखोगे कि नीचे हमारा ये कंटेंट भी पूरा सेट हो चुका है। तो गाइस अभी तक हमने इसका पूरा html लिख लिया है, this is the complete HTML। इसका html थोड़ा सा यहाँ पे लेंदी रहा है और अब हम css लिखना स्टार्ट करेंगे। तो वैसे css भी लेंदी होने वाला है, बट नो वरीज, सारी चीज़ें हो जाएगी, ठीक है। तो अब हम स्टाइल डॉट css लिखना स्टार्ट करेंगे। So we will start with the start tag right here, ठीक है। और यहाँ पे हम मार्जिन ज़ीरो ले लेंगे और पैडिंग ज़ीरो ले लेंगे और बॉक्स साइजिंग जो है वो हम यहाँ पे ले लेंगे बॉर्डर बॉक्स, ठीक है। फॉन्ट फैमिली जो है वो हम यहाँ पे ले लेंगे मॉन्ट सेराट, ठीक है, मॉन्ट सेराट हम यहाँ पे ले लेंगे। उसको करता हूँ मैं सेव और यहाँ जाके रिजल्ट मेरे चेक करता हूँ तो आप देखोगे कि हमारी css जो है वो यहाँ पे सभी एलिमेंट्स पे अप्लाई हो चुकी है, ठीक है, जो कि हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे थे और जो हम करना चाह रहे थे। अब इसके बाद हम html में जाएंगे और html की हमारी बेस फॉन्ट साइज़ जो है वो यहाँ पे अप्लाई करेंगे। तो इसका फॉन्ट साइज़ हम यहाँ ले लेंगे, दैट विल बी 16 पिक्सल, ठीक है। और उसके बाद नीचे आकर डॉट फ्लेक्स हम भेजेंगे यहाँ पे और दैट विल बी डिस्प्ले, ठीक है। और यहाँ पे फ्लेक्स रैप, फ्लेक्स रैप हम कर देंगे, सॉरी <laughs> डिस्प्ले तो हमें सिर्फ फ्लेक्स करना पड़ेगा और फ्लेक्स रैप हम करेंगे यहाँ पे रैप, ठीक है। और उसके बाद जस्टिफाई कंटेंट हम यहाँ पे ले लेंगे स्पेस बिटवीन। देखो अब सिर्फ इतना करने से आप देखोगे कि हमारी जो लेआउट है उसमें कितना बड़ा चेंज आ गया, कितनी सारी चीज़ें जो है यहाँ पे पूरी यहाँ पे अरेंज होने लग गई है, ठीक है। तो ये एक तरीका है। उसके बाद नीचे आकर मैं डॉट इनर को टारगेट करूँगा और इनर के अंदर यहाँ पे मैक्स विड्थ, ठीक है, मैक्स विड्थ होगी हमारी 1400 पिक्सल और मार्जिन हम यहाँ ले लेंगे ज़ीरो और ऑटो, ठीक है। पैडिंग होगी 1%, ठीक है, पैडिंग होगी यहाँ पे 1%। उसके बाद हम डॉट कंटेनर को यहाँ पे लेंगे, ठीक है। विड्थ जो होगा दैट विल बी 100%। उसके बाद इसकी जो हाइट होगी दैट विल बी 100 VH। बैकग्राउंड इमेज जो होगी दैट विल बी URL और दैट विल बी इमेजेस स्लैश आ, एक सेकेंड, यहाँ से हमें ना एक डायरेक्टरी बाहर जाना पड़ेगा इमेजेस के लिए, ठीक है। और इसके बाद हम यहाँ पे बैनर डॉट जे पी जी यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये हमारा कंटेनर का बैकग्राउंड यहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद लेट मी सी, बैकग्राउंड हमने यहाँ पे जो यूज़ किया हुआ है, ठीक है, but this is not showing up here, so let me quickly check कि कहाँ पे गड़बड़ हो रही है। सो गाइज एक्चुअली मैंने कंटेनर पहले लिया हुआ था और उसके बाद मैंने इसको रिमूव कर दिया था, तो html में हमारे पास कंटेनर है नहीं, so we don't need this, ठीक है। उसके बाद डॉट नेव को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे, मैक्स विड्थ हम यहाँ पे लेंगे that will be 1400 pixel, ठीक है। मार्जिन हम यहाँ पे ले लेंगे ज़ीरो और ऑटो, और अलाइन आइटम्स जो है that will be centre. Padding हो जाएगी 30 पिक्सल, 20 पिक्सल, 20 पिक्सल और 20 पिक्सल, ठीक है। डॉट यू एल को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे, that will be align items हम यहाँ करेंगे, दैट विल बी सेंटर, ठीक है। और फिर नीचे आकर, सॉरी यहाँ पे डॉट नहीं लगेगा, हम डायरेक्टली, क्योंकि डायरेक्ट एलिमेंट को हम यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं। यू एल एल आई को हम यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं, लिस्ट स्टाइल को हम यहाँ पे ले लेंगे, दैट विल बी नन। उसके बाद टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज, ठीक है, dot dot menu will be width will be 50%, ठीक है, डॉट टॉगल बी टी एन, और इसके बाद फॉन्ट साइज हम यहाँ पे लेंगे 1.5 रैम, ठीक है, फॉन्ट साइज हम ले लेंगे 1.5 रैम, और यहाँ पे डिस्प्ले हम ले लेंगे दैट विल बी नन। उसके बाद डॉट बी टी एन बॉक्स को हम यहाँ पे लेंगे और इसकी जो विड्थ है दैट विल बी 18% और अलाइन आइटम्स जो है दैट विल बी सेंटर, ठीक है, सेंटर। और उसके बाद dot B T N बॉक्स हम यहाँ लेंगे और इसका जो एल आई है हम उसको यहाँ पे टारगेट करेंगे। इसकी जो विड्थ हो जाएगी that will be 18% और align items will be centre, ठीक है। नो नो गाइस, एक्चुअली मुझे यहाँ पे, यहाँ पे करना है list style that will be none और फिर उसके बाद text transform will be capitalise, capitalise, ठीक है। इसको किया हमने सेव। यहाँ जाके इसको देखता हूँ मैं तो आप देखोगे कि ऊपर का जो एरिया है वो थोड़ा थोड़ा सा शेप लेने लगा है, आ, और बेटर होगा, हम इसको और बेटर बनाएंगे। उसके बाद डॉट येलो को मैं यहाँ पे टारगेट करता हूँ, बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ले लूँगा मैं hash F F C C zero one, ठीक है। पैडिंग जो हो जाए हो जाएगी हमारी that will be eight pixel and seventeen pixel. उसके बाद बॉर्डर रेडियस जो हो जाएगा हमारा that will be three pixel, ठीक है। तो ये हमारा जो टॉप वाला पार्ट है वो हम यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। कुछ ऐसा ही हमें चाहिए था and that's what was required. तो अभी हमने सिर्फ ये नेविगेशन वाला पार्ट है ना वो यहाँ पे कंप्लीट किया है। अब इसके बाद हमारा नीचे जो है वो टू सेक्शन वाला पार्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। Dot to section dot left, ठीक है। Width will be 60%, height will be 30 VH, position will be absolute, position will be absolute और Z index will be triple nine, top will be 23 VH, ठीक है। उसके बाद डॉट टू सेक्शन के अंदर हम डॉट लेफ्ट और एच वन को यहाँ पे टारगेट करेंगे। इसका जो फॉन्ट साइज है that will be 58 pixel और फॉन्ट वेट है that will be 700, है ना। इसको मैंने किया सेव और यहाँ जाके देखता हूँ तो आप देखोगे कि सब कुछ यहाँ पे अभी फ़िलहाल गिचपिच हो गया है, but don't worry will gonna fix it, ठीक है।
तो ये हमारा टू सेक्शन वाला जो एरिया है उसके लिए हम यहाँ पे स्टाइलिंग लिख रहे हैं। अब हम नेक्स्ट आएगा हमारा दैट विल बी सर्च, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आके सर्च को यहाँ पे टारगेट करूँगा। सबसे पहले मार्जिन टॉप यहाँ पे ले लूँगा that will be forty pixel. Width यहाँ पे ले लूँगा that will be 500 pixel. Position जो हो जाएगी मेरी that will be absolute, position absolute हो जाएगी, ठीक है। और boom boom, I think that's enough. और उसके बाद फिर मैं सर्च और उसके बाद इनपुट को मैं यहाँ पे टारगेट करूँगा, सर्च के अंदर इनपुट को मैं यहाँ पे टारगेट करूँगा, ठीक है। विड्थ हो जाएगी 75% और उसके बाद बॉर्डर हो जाएगी दैट विल बी ज़ीरो, ठीक है। बैकग्राउंड कलर यहाँ पे हो जाएगा that will be hash F F F और पैडिंग हो जाएगी like twenty five pixel, forty pixel. Font size यहाँ पे हो जाएगा दैट विल बी 15 पिक्सल, ठीक है। तो ये हमारा सर्च का जो इनपुट बॉक्स है वो कुछ इस तरीके से हम स्टाइलाइज करेंगे। और यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो बॉक्स है ये इस तरीके से डिज़ाइन थोड़ा थोड़ा हो रहा है। ऊपर का एरिया है वो भी हम जल्दी ही फिक्स करेंगे। और बट डॉट सर्च और फिर यहाँ पे हम बी टी एन ले लेंगे, ठीक है। सर्च बी टी एन को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे। इसका जो विड्थ हो जाएगा that will be twenty five percent और बॉर्डर हो जाएगी दैट विल बी ज़ीरो और बैकग्राउंड कलर हो जाएगा यहाँ पे that will be hash F F C C zero one, ठीक है। कलर हो जाएगा यहाँ पे hash one F three seven three D, ठीक है। तो ये हमारा डार्क ब्लू ग्रेश सा ग्रेश सा कलर है। पैडिंग हो जाएगी हमारी 25 पिक्सल और 10 pixel, 25 pixel 10 pixel. Font size हो जाएगा हमारा that will be 15 pixel. Font weight हो जाएगा हमारा, फॉन्ट वेट हो जाएगा हमारा दैट विल बी 700, ठीक है। Border top radius, right radius हमारा हो जाएगा दैट विल बी 5 पिक्सल और <clears throat> बॉर्डर बॉटम राइट रेडियस हमारा हो जाएगा दैट विल बी 5 पिक्सल, ठीक है। इसको मैंने किया सेव। यहाँ जाके देखा तो हमारा जो बटन है वो हमें जैसा चाहिए था वैसा हमें यहाँ पे दिखाई देने लगा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सर्च बटन कंप्लीट। और अब अब हम आएंगे और डॉट लक्स शेडो पे काम करेंगे, ठीक है। लक्स शेडो पे काम करेंगे और यहाँ पे बॉक्स शेडो को हम टारगेट करेंगे। बॉक्स शेडो पे हम लेंगे zero, ten pixel, fifteen pixel और ज़ीरो, ठीक है। फिर आर जी बी हम ले लेंगे, that will be twenty nine, thirty one, thirty six, ten percent, ठीक है। ये बॉक्स शेडो होगा। और उसके बाद डॉट हीरो इमेज हम यहाँ पे ले लेंगे और हीरो इमेज के अंदर विड्थ हमारी हो जाएगी 88% और हाइट हो जाएगी हमारी 78 वी एच, ठीक है। बैकग्राउंड इमेज हमारी यहाँ पे हो जाएगी that will be U R L और यू आर एल के अंदर डॉट डॉट स्लैश इमेजेस और पिक्सल्स के अंदर max 93, yes this will be the image will gonna put in. और उसके बाद इसका जो बैकग्राउंड साइज़ है, बैकग्राउंड साइज़ है वो हो जाएगा कवर, ठीक है। बैकग्राउंड पोजीशन है वो हो जाएगी सेंटर और बैकग्राउंड रिपीट हो जाएगा नो रिपीट, ठीक है। पोजीशन हो जाएगी रिलेटिव और राइट में हम ले लेंगे that will be minus seventeen percent, ठीक है। तो इसको किया मैंने सेव, यहाँ जाकर मैं इसको देखता हूँ तो हमारी इमेज जो है जैसी हमें चाहिए वैसी यहाँ पे दिखने लगी है, ठीक है। अब ये तो था हमारी हीरो इमेज और इसके बाद हमें हीरो एरिया पे काम करना है, हीरो इमेज इन्फो पे काम करना है, ठीक है। डॉट हीरो इमेज इन्फो पे काम हमें करना है, ठीक है। पोजीशन हम दे देंगे दैट विल बी एब्सोल्यूट, उसके बाद राइट से हम ले लेंगे दैट विल बी ज़ीरो, बॉटम से हम ले लेंगे that will be again zero, background colour हम यहाँ ले लेंगे hash F F C C zero one, ठीक है। अलाइन आइटम्स हम यहाँ ले लेंगे दैट विल बी सेंटर और पैडिंग हम यहाँ ले लेंगे दैट विल बी ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है। Dot hero image info info है ना, और इसके बाद हम यहाँ पे पी को टारगेट करेंगे, dot hero image info P को टारगेट करेंगे। मैं इसको थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। आ, तो कुछ इस तरीके से हमारी ये जो इन्फो वाला जो एरिया है वो यहाँ पे दिखाई देने लगा है, ठीक है। तो info hero image info P हम यहाँ पे करेंगे और इसका जो फॉन्ट वेट है दैट विल बी सेवन हंड्रेड और उसके बाद font size will be eighteen pixel, Padding will be 10 pixel and 20 pixel, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पे ये दिखाई देने लगेगा, ठीक है। अब इसके अंदर हम नीचे आएंगे और डॉट डॉट इन्फो को हम टारगेट करेंगे, है ना। और मार्जिन यहाँ पे होगी 5 पिक्सल और 35 पिक्सल, ठीक है। अलाइन आइटम्स हम यहाँ ले लेंगे, दैट विल बी सेंटर, ठीक है। और डॉट इन्फो आइकन हम यहाँ ले लेंगे, that will be colour hash F F F, ठीक है। फॉन्ट साइज जो है वो 1.8 आर ई एम कर लेना, ठीक है। तो 1.8 रैम हम यहाँ पे ले लेंगे और इसको मैंने किया सेव। और यहाँ आके अगर मैं देखता हूँ तो ये एरिया हमारा, ये ऊपर वाला और आप ये नीचे वाला एरिया देखोगे, it is looking absolutely fine. तो यहाँ पे हमारा नेविगेशन कंप्लीट हो गया है और ये वाला एरिया कंप्लीट हो गया है। अब जो इसके बाद नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे that will be the company area. तो यहाँ पे company area, company info area हम कर सकते हैं, ठीक है। कंपनी इन्फो एरिया यहाँ पे कर सकते हैं, डॉट कंपनी हम यहाँ ले लेंगे। इसके बाद पैडिंग हम यहाँ ले लेंगे, दैट विल बी 100 पिक्सल और 10 पिक्सल, ठीक है। उसके बाद डॉट कंपनी और यहाँ पे डॉट लेफ्ट हम यहाँ पे ले लेंगे। विड्थ हो जाएगी इसकी 50% और उसके बाद डॉट कंपनी हम लेंगे वापस और उसके बाद डॉट लेफ्ट को हम यहाँ टारगेट करेंगे और एच वन को हम यहाँ टारगेट करेंगे। फॉन्ट साइज जो हो जाएगा दैट विल बी 2.5 रैम। उसके बाद फॉन्ट वेट जो हो जाएगा दैट विल बी 600, ठीक है। टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म जो हो जाएगा दैट विल बी कैपिटलाइज, ठीक है। और लाइन हाइट जो हो जाएगी दैट विल बी 50 पिक्सल, ठीक है। और पैडिंग बॉटम जो है दैट विल बी 50 पिक्सल, ठीक है। तो ये हमारा एच वन का स्टाइलिंग है। आप देखोगे कि नीचे का जो एच, एच वन है कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देने लगेगा, ठीक है। बट, uh, और हम आगे बढ़ेंगे और डॉट कंपनी के अंदर, डॉट लेफ्ट के अंदर हम पी को यहाँ टारगेट करेंगे। लाइन हाइट जो है दैट विल बी 35 पिक्सल, ठीक है। और डॉट कंपनी के अंदर यहाँ पे हमें स्पेस देनी होगी, otherwise it will not gonna work, ठीक है। यहाँ कंपनी के अंदर हम डॉट राइट को यहाँ टारगेट करेंगे और राइट के अंदर डॉट बॉक्स को हम यहाँ टारगेट करेंगे, ठीक है। तो बॉक्स की जो विड्थ हो जाएगी that will be forty seven percent, ठीक है। इसको मैंने किया सेव, बंद कर देता हूँ और यहाँ आके देखेंगे तो यहाँ पे हमारा आप देखोगे कि ये अलग अलग इसमें चार पार्ट्स में डिवाइड हो गए, ठीक है। 47% हमने इसको लिया हुआ है तो ये इतना यहाँ पे चेंजेस आ गए। इसके बाद बैकग्राउंड कलर जो है that will will gonna take hash F six F five F four, ठीक है। उसके बाद डिस्प्ले यहाँ पे हो जाएगा हमारा फ्लैक्स, फ्लैक्स रैप हो जाएगा हमारा रैप, और उसके बाद justify content will be center, justify content will be center. उसके बाद align items will be centre और flex direction will be column, ठीक है। और मार्जिन हमारी हो जाएगी 15 पिक्सल और 0, ठीक है। तो ये हमारा राइट में हमारा जो बॉक्स है वो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नीचे आकर हम डॉट राइट के डॉट बॉक्स को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे और एच वन हम यहाँ पे ले लेंगे। कलर हम यहाँ पे ले लेंगे hash F F C C zero one, ठीक है। और उसके बाद I think एक बार हम इसको देख लेते हैं कि इतना हमारा कैसा दिखाई दे रहा है। तो कुछ इस तरीके से हमारा ये कंटेंट यहाँ पे हमने इसको सेट कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा एच वन था। Now will gonna work on the H three right here. तो नीचे आऊँगा डॉट राइट और राइट के अंदर डॉट बॉक्स को मैं टारगेट करूँगा और इसके एच थ्री को यहाँ पे मैं टारगेट करूँगा। टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म जो होगा that will be capitalise, font weight जो होगा दैट विल बी 500, ठीक है। Font size will be 1.1 rem और font size will be 1.1 rem और margin top sorry margin margin top, ठीक है, margin top will be 10 pixel, ठीक है। So this will be 10 pixel and इसको मैंने सेव किया और यहाँ पे आके इसको मैं चेक करता हूँ तो आप देखोगे कि हमारा जो कंटेंट है it's looking much different than before, ठीक है। तो गाइज ये वाला जो हमारा पार्ट है ये कंप्लीट हो चुका है, हमारा नेविगेशन कंप्लीट हो गया है, हमारा हीरो एरिया कंप्लीट हो गया है और कंपनी की जो इन्फॉर्मेशन थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब हमारे पास ये नीचे वाला एरिया बचता है, दैट इज़ द अपार्टमेंट्स, ठीक है। तो मैं सबसे पहले नीचे आके कमेंट आउट कर दूंगा अपार्टमेंट्स, ठीक है, अपार्टमेंट्स कर दूंगा और यहाँ पे डॉट अपार्टमेंट्स, अपार्टमेंट्स करके करूँगा, width hundred percent, background colour will be hash F, ये वाला हम ले लेंगे, वाइटिश ही है यहाँ पे। पैडिंग जो हो जाएगा that will be seventy five pixel and ten pixel, ठीक है। तो ये अपार्टमेंट्स का हमने यहाँ पे जो बैकग्राउंड है उसका आप देखोगे कि ये बैकग्राउंड यहाँ पे हमने सेट कर दिया। थोड़ा सा यहाँ पे ये जो कलर है ना, ये ग्रेश सा कलर है, ग्रेश सा टोन है थोड़ा सा, ठीक है। नीचे आके मैं टेक्स्ट को यहाँ पे टारगेट करूँगा, टेक्स्ट के अंदर विड्थ में ले लूँगा, width will be hundred percent. Background colour हम यहाँ पे लेंगे, background colour will be again हमारा जो ग्रेश सा कलर है, ठीक है। और पैडिंग जो होगी that will be seventy five pixel and ten pixel, ठीक है। ओह सॉरी गाइस, एक्चुअली ये तो हम <laughs> ऑलरेडी लिख चुके हैं। टेक्स्ट के अंदर हमें सिर्फ विड्थ देनी है, ठीक है, दैट्स इट, ओके. इसके बाद हम टेक्स्ट के अंदर एच वन जो है उसको हम यहाँ पे टारगेट करेंगे और टेक्स्ट के अंदर एच वन जो होगा ये जाएगा। सबसे पहले हम इसका फॉन्ट साइज़ यहाँ लिखेंगे, फॉन्ट साइज़ होगा टू पॉइंट फाइव रैम, ठीक है। और फॉन्ट वेट जो होगा, ठीक है, दैट विल बी सिक्स हंड्रेड. उसके बाद टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म जो होगा दैट विल बी कैपिटलाइज, ठीक है, कैपिटलाइज हम कर देंगे। उसके बाद लाइन हाइट हो जाएगी हमारी फिफ्टी पिक्सल, ठीक है, और पैडिंग बॉटम हो जाएगा हमारा दैट विल बी फिफ्टी पिक्सल, ठीक है। तो ये हमारा टेक्स्ट का एच वन यहाँ पे सारा इस तरीके से हम इसको कर देंगे। इसको मैं सेव करता हूँ और यहाँ के चेक आउट करता हूँ तो आप देखोगे कि हमारा जो हेडिंग है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे सेट हो रहा है, ठीक है। बट अभी ये सिर्फ शुरुआत है, आगे हमें और भी चीज़ें करनी है। आ, इसके बाद हम नेक्स्ट जो चीज़ लेंगे दैट विल बी इमेजेस, है ना, दैट इमेजेस, ठीक है। और इमेजेस के अंदर विड्थ जो हो जाएगी दैट विल बी थर्टी परसेंट, ठीक है। मार्जिन जो हो जाएगा हमारा ट्वेंटी पिक्सल और ज़ीरो, ठीक है। और background colour will be hash F F F, ठीक है। और padding bottom will be twenty five pixel, ठीक है। उसके बाद डॉट इमेजेस और I am जी को हम यहाँ पे टारगेट कर लेंगे। विड्थ जो हो जाएगी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और नीचे आकर I am जी के बाद मैं डॉट डिटेल्स को टारगेट करूँगा और डिटेल्स के अंदर पैडिंग हमारी हो जाएगी ज़ीरो पिक्सल और ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है। ये डिटेल्स के अंदर ज़ीरो पिक्सल और ट्वेंटी पिक्सल हम यहाँ पे ले लेंगे। इसके बाद डॉट डिटेल्स के अंदर हम एच फोर को टारगेट करेंगे और एच फोर की जो सबसे पहले हम टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म लेंगे that will be capitalise, capitalise, ठीक है। फॉन्ट वेट जो हो जाएगा that will be six hundred, font size हमारी हो जाएगी that will be one rem, ठीक है। मार्जिन हमारी हो जाएगी फिफ्टीन पिक्सल और बूम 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 फिफ्टीन पिक्सल और ज़ीरो, ठीक है। सो इसको मैंने किया सेव और उसके बाद I will go right here and I going to see, तो आप देखोगे कि हमारा content already better looking condition में आ गया है, ये बेटर तरीके से सेट होने लगा है। बट अगेन अभी भी हमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पे इसको ठीक करनी है। चलो सबसे पहले हम यहाँ आके डॉट प्राइस को टारगेट करेंगे, है ना, और प्राइस के अंदर अलाइन आइटम्स हम करेंगे और that will be centre. Price के अंदर अलाइन आइटम सेंटर होगा, पैडिंग होगा फाइव पिक्सल और ज़ीरो, ठीक है। उसके बाद डॉट पी लेफ्ट है ना, that will be H three, P left H three, और उसके बाद font size will be one point two rem, font weight यहाँ पे होगा फाइव हंड्रेड और कलर यहाँ पे होगा hash F F C C zero one, ठीक है। पी लेफ्ट हो जाएगा एच थ्री और F F C C zero one यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद डॉट फैसिलिटी हम यहाँ पे करेंगे, डॉट फैसिलिटी हम यहाँ पे करेंगे और फैसिलिटी के अंदर फॉन्ट साइज हम यहाँ ले लेंगे ज़ीरो पॉइंट नाइन रैम। उसके बाद कलर जो हो जाएगा हमारा that will be hash one F three seven three D, ठीक है, that will be greyish kind of colour. और मार्जिन जो हो जाएगा that will be zero pixel और टेन पिक्सल, ठीक है। और उसके बाद फाइनली नीचे आके हमें बस एक काम और करना है, पी राइट को हमें यहाँ पे टारगेट करना है और इसका हमें एच फोर यहाँ पे लेना है। तो एच फोर हम लेंगे और ये हो जाएगा हमारा डिस्प्ले इन लाइन, ओके। और फॉन्ट साइज हम यहाँ पे ले लेंगे that will be zero point nine rem, और मार्जिन लेफ़्ट हम यहाँ ले लेंगे that will be ten pixel, ठीक है। तो इसको हमने किया सेव और यहाँ जाके अब इसको अगर हम चेक करते तो आप देखोगे कि हमारा सारा कंटेंट जो है अपार्टमेंट बिल्डिंग्स वाला ये सभी यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे सेट हो गया है, ठीक है। हम इसको मिनिमाइज़ करता हूँ और आ, अब हम जाएंगे सर्च पार्ट पे, ठीक है। सर्च पार्ट कौन सा है हमारा, ये वाला हिस्सा है, इसको हम स्टाइलाइज करेंगे। तो मैं यहाँ पे कमेंट आउट कर देता हूँ और लिख देता हूँ सर्च एरिया। सर्च एरिया हो जाएगा, हम यहाँ पे करेंगे सर्च, सर्च पार्ट करेंगे, इसकी जो विड्थ है that will be hundred percent और पैडिंग will be fifty pixel और ज़ीरो, ठीक है। जस्टिफाई कंटेंट हमारा हो जाएगा that will be flex start और डॉट सर्च बॉक्स को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे। सर्च बॉक्स के अंदर इसकी हम विड्थ यहाँ पे ले लेंगे फोर्टी परसेंट और background colour will be hash F F F, ठीक है। Padding left will be twenty pixel, not two hundred, this will be twenty pixel, ठीक है। और margin right, margin right will be fifty pixel, align items will be center, ठीक है। तो ये हमारी चीज़ें हो जाएंगी। उसके बाद सर्च बॉक्स के बाद हमें सर्च बॉक्स का एच फोर यहाँ पे लिखना है, ठीक है। और यहाँ पे टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म करना है, that will be capitalise. उसके बाद फॉन्ट वेट यहाँ पे लिखेंगे हम, that will be five hundred. यहाँ पे हम कलर लिखेंगे hash one F three seven D, ठीक है। उसके बाद एस ए आर को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे, मार्जिन लेफ्ट हम यहाँ ले लेंगे that will be ten pixel, ठीक है। और इसके बाद dot S A R B T N, ठीक है, S A R B T N हम यहाँ पे टारगेट करेंगे। बैकग्राउंड कलर अगर हम यहाँ ले लें hash F F C C zero one, हम यहाँ पे इसको इस तरीके से सेट कर लेंगे। इसका जो आउटलाइन हो जाएगा that will be none, okay, और बॉर्डर हमारी हो जाएगी that will be none.
फॉन्ट साइज़ हो जाएगा हमारा that will be one rem, ठीक है। फॉन्ट वेट हो जाएगा हमारा 500 और पैडिंग हो जाएगी हमारी ज़ीरो और थर्टी पिक्सल, हाइट हो जाएगी हमारी हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो ये हमारा एस ए आर बटन हो जाएगा। और दो चीज़ें हमें और करनी है, हमने ये दो क्लासेस बनाई थी व्यू करके, तो एक व्यू के अंदर हम यहाँ पे पहले मैं आपको इतना सेव करके दिखा देता हूँ कि कैसा यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से लग रहा है, है ना। आ, हम यहाँ पे पैडिंग लेंगे सबसे पहले, that will be twenty pixel और सिक्सटी पिक्सल, ठीक है। ट्वेंटी पिक्सल और sixty pixel. Background colour will be hash hash F F F और उसके बाद टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म जो होगा that will be capitalise, ठीक है। तो ये हमारा व्यू होगा। इसको मैंने सेव किया और आप देखोगे कि कुछ इस तरीके से हमारा यहाँ पे कंटेंट दिखाई देता है। अब मैं आऊँगा डॉट व्यू पर और यहाँ पे एच फोर को मैं टारगेट करूँगा, ठीक है। और सिंपली इसका जो फॉन्ट वेट है that I will going to increase to 500 number here right here. इसको सेव किया, यहाँ गया, बूम। और गाइस हमारा डेस्कटॉप जो व्यू है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आप देखोगे तो this is completely, आप देखोगे पूरा एकदम परफेक्टली यहाँ लग रहा है। अब जो नेक्स्ट चीज़ हम क्रिएट करेंगे वो इसका हम मोबाइल व्यू क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो अब हम यहाँ से मीडिया क्वेरी लिखना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे आकर मैं सबसे पहले लिखूँगा कमेंट करके मीडिया क्वेरीज क्वेरीज स्टार्ट्स, ठीक है, मीडिया क्वेरीज स्टार्ट्स। और यहाँ पे लिखूँगा एट द रेट मीडिया और ओनली इसके बाद screen and max width, max width that will be fifteen hundred pixel, ठीक है। और <clears throat> यहाँ पे let me quickly check if everything is correct, dot hero image right minus thirteen percent, ठीक है। और यहाँ पे dot B T N box L I font size will be fourteen pixel, ठीक है। uh, इसके बाद ये हमारा फिफ्टीन हंड्रेड पिक्सल के लिए है और नीचे आकर हम एट द रेट मीडिया लगाएंगे। Actually I will just going to copy this और going to paste it here, ठीक है। 1500 के बाद will gonna make it 1000 pixel, है ना, और इसके अंदर हम हमारा बाकी का कंटेंट लिखना स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लेंगे कंपनी, है ना, डॉट लेफ्ट और डॉट कंपनी डॉट राइट, है ना, और उसके बाद width will be 90%, margin will be 0 और ऑटो, 0 और ऑटो, ठीक है। और company dot company will be dot right और dot box, height will be 300 pixel और डॉट मेन्यू इसका जो होगा that will be width यहाँ पे होगी 100%, मार्जिन टॉप जो होगा that will be 20 pixel, ठीक है, margin top will be 20 pixel. और डिस्प्ले यहाँ पे हम कर देंगे नन और dot B T N box, display none, toggle B T N, ठीक है। और यहाँ पे पोजीशन हो जाएगी that will be absolute, right will be 15 pixel और टॉप will be 15 pixel, ठीक है। Dot nav will be padding 20 pixel, ठीक है। तो ये हमारा 1000 पिक्सल के लिए हमने इसको यहाँ पे सेट कर दिया। Now comes the mobile view at the rate media. I think I will just going to यहाँ पे मैं इस तरीके से इसको ले लूँगा। इसके अंदर डॉट हीरो इमेज इन्फो को मैं यहाँ पे लूँगा और इसके अंदर मैं विड्थ जो है that will be 100%, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे एक्चुअली इसको मेरे को चेंज करना होगा, 768 मैं यहाँ पे कर दूँगा, ठीक है। आ, इसको मैं अगर इंस्पेक्ट करता हूँ तो आप देखोगे कि यहाँ पे अभी ये हाइड होने लग गया है और अभी हमें और भी चीज़ें करनी है। अब देखो यहाँ पे ये, ये पूरा डिस्टर्ब हो रहा है, तो ये डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, इसको भी हम जल्दी से अभी यहाँ पे फिक्स करेंगे, ठीक है। तो 768 पिक्सल पे हमने सबसे पहले इसका ये कर दिया। उसके बाद डॉट हीरो इमेज को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे Width will be hundred percent, position will be unset, position will be unset, है ना, और dot to section will be, to section will be padding unset, ठीक है। उसके बाद हम डॉट टू सेक्शन के बाद डॉट लेफ्ट में आएंगे, ठीक है, और इसका जो विड्थ है that will be eighty percent, और इसके बाद डॉट इमेजेस यहाँ पे लेंगे और विड्थ will be seventy percent, ठीक है। मार्जिन जो हैगा वो that will be thirty pixel और ऑटो, और टेक्स्ट अलाइन होगा सेंटर, ठीक है। ये हमारा इमेजेस सेक्शन यहाँ पे हो गया। उसके बाद नीचे हम यहाँ पे डॉट अपार्टमेंट्स को टारगेट करेंगे, अपार्टमेंट्स, ठीक है, और इसके अंदर इसका जो टेक्स्ट है उसको हम यहाँ पे टारगेट करेंगे और ये हो जाएगा हमारा टेक्स्ट अलाइन सेंटर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सर्च बॉक्स जो हो जाएगा that will be height और 50 पिक्सल और विड्थ will be 80%, ठीक है। मार्जिन जो हो जाएगा that will be 20 pixel और ऑटो, ठीक है। नीचे हम व्यू को यहाँ पे टारगेट करेंगे और व्यू के अंदर मार्जिन हो जाएगा ज़ीरो ऑटो, ठीक है। उसके बाद टू सेक्शन को हम यहाँ लेंगे और उसके बाद डॉट लेफ्ट को हम डॉट लेफ्ट को हम यहाँ टारगेट करेंगे। इसके लिए विड्थ हमारी होगी that will be hundred percent और डॉट टू सेक्शन को हम यहाँ पे फिर से टारगेट करेंगे और उसके बाद डॉट लेफ्ट और एच वन को हम यहाँ टारगेट करेंगे, ठीक है। फॉन्ट साइज हो जाएगा हमारा थ्री रैम, ठीक है, लेफ्ट और एच वन, है ना। और इसके बाद dot B T N dot B T N box हमको करना है, ठीक है। Display that will be none, ठीक है। और dot price will be flex direction and that will be column, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे बूम, हमारा ये जो पूरा कंटेंट है नीचे का ये पूरे तरीके से ट्रांसफॉर्म हो चुका है, ठीक है। इधर आप देखोगे तो बिल्कुल डिफरेंट दिखेगा और इस तरीके से यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये कम्प्लीटली पूरा डिफरेंट यहाँ पे दिखाई देने लगेगा, ठीक है। अब हम और भी छोटे डिवाइसेस के लिए हमारी CSS लिखेंगे, that will be below 500 pixel, ठीक है। तो उसके लिए मैं जाऊंगा अपने अगेन कोड एडिटर पे और यहाँ पे मैं अब लिखूंगा बिलो 500 पिक्सल के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं <clears throat> डॉट सर्च को यहाँ पे टारगेट करूँगा, ठीक है। और सर्च के अंदर विड्थ में 95% होगा और मार्जिन में आ, हो जाएगा ज़ीरो और ऑटो, ठीक है। और इसके बाद पोजीशन जो हो जाएगा that will be unset, unset और पैडिंग हो जाएगा, पैडिंग टॉप हो जाएगा that will be 20 pixel, ठीक है। इसके बाद डॉट सर्च इनपुट हो जाएगा हमारा that will be border top left radius, border top left radius that will be 5 pixel. और उसके बाद बॉर्डर बॉटम लेफ्ट रेडियस, ठीक है, that will be 5 pixel, ठीक है। ये हमारा सर्च इनपुट हो जाएगा। और इसके बाद हम नीचे आएंगे और डॉट टू सेक्शन के अंदर डॉट लेफ्ट को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे और एच वन को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे। टेक्स्ट अलाइन हम यहाँ ले लेंगे that will be centre, ठीक है। और यूएल को, यूएल को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे फ्लेक्स डायरेक्शन, ठीक है, flex direction will be column, ठीक है। और यूएल के अंदर एल आई को हम यहाँ लेंगे और इसके अंदर टेक्स्ट अलाइन ये हो जाएगा सेंटर और मार्जिन हो जाएगी यहाँ पे 15 पिक्सल और ज़ीरो, ठीक है। और इसके बाद डॉट मेन्यू को हम यहाँ पे स्टाइलाइज करेंगे। मेन्यू के अंदर हम लेंगे नीचे background colour that will be hash F F C C zero one और इसके बाद नेक्स्ट जो होगा हमारा that will be Z index, ठीक है। जेड इंडेक्स होगा 1000, ठीक है। तो ये हमारा मेन्यू होगा और उसके बाद हम नीचे आकर डॉट कंपनी, ठीक है, कंपनी के अंदर डॉट लेफ़्ट को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे और इसका एच वन यहाँ पे हम टारगेट करेंगे। इसका जो टेक्स्ट अलाइन है दैट विल बी सेंटर, ठीक है, margin top which will be fifty pixel, ठीक है। नीचे आएंगे और प्राइस को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे, that will be justify content center, ठीक है। डॉट कंपनी को हम यहाँ टारगेट करेंगे और कंपनी के अंदर डॉट लेफ्ट और पी को हम यहाँ टारगेट करेंगे, ठीक है। और इसका भी टेक्स्ट अलाइन हम यहाँ ले लेंगे, दैट विल बी जस्टिफाई, ठीक है। और इसके बाद डॉट इमेजेस लेके आएंगे हम यहाँ पे और इमेजेस के अंदर विड्थ जो है दैट विल बी 80% और text align will be centre, ठीक है। तो ये हमारी यहाँ पे इमेजेस के लिए हो जाएगा। उसके बाद हम नीचे आकर यहाँ पे डॉट पी लेफ्ट को हम लेंगे, एच थ्री को हम यहाँ पे टारगेट करेंगे, पैडिंग बॉटम हमारा हो जाएगा दैट विल बी 20 पिक्सल, ठीक है। डॉट इन्फो हम यहाँ लेंगे और इसके इन्फो के अंदर हम यहाँ विड्थ जो है दैट विल बी 100% और justify justify content will be flex start, flex start हो जाएगा, ठीक है। और मार्जिन जो हो जाएगा दैट विल बी 5 पिक्सल और ज़ीरो, ठीक है, 5 पिक्सल और ज़ीरो हो जाएगा। ये हमारा इन्फो हो गया। और इन्फो के बाद डॉट कंपनी, कंपनी और डॉट राइट को हम यहाँ टारगेट करेंगे, डॉट डॉट बॉक्स को हम यहाँ टारगेट करेंगे और इसकी जो विड्थ है दैट विल बी 80%, मार्जिन जो हो जाएगी दैट विल बी 30 पिक्सल और ऑटो, ठीक है। डॉट सर्च बॉक्स को हम यहाँ टारगेट करेंगे, डॉट सर्च बॉक्स को हम यहाँ टारगेट करेंगे, इसका जो विड्थ है दैट विल बी 100%। सर्च बॉक्स को हम विड्थ यहाँ ले लेंगे 100% और dot S A R B T N को हम यहाँ टारगेट करेंगे, पैडिंग विल बी 0 और 10 पिक्सल, ठीक है। और फाइनली नीचे आकर हम डॉट डिटेल्स एच फोर को हम यहाँ टारगेट करेंगे और नीचे आकर लाइन हाइट हम यहाँ दे देंगे that will be twenty five pixel, twenty five pixel, ठीक है। तो ये गाइस हमारा responsive कंप्लीट हो गया। मैं यहाँ जाता हूँ, इसको यहाँ पे चेक करता हूँ। इवन ये छोटे डिवाइसेस में भी मैं अगर जाता हूँ, बिलो 500 भी जाता हूँ, तो आप देखोगे कि पूरी website एकदम परफेक्टली यहाँ पे अलाइंड है और परफेक्टली यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब गाइस इसमें एक प्रॉब्लम आपको दिखेगी कि हमारा यहाँ पे टॉगल वाला जो काम था वो यहाँ पे विजिबल नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए बेसिकली हमें क्या करना होगा कि उसके लिए हमें आ, हमारे जावास्क्रिप्ट में जाना होगा, ठीक है, और उसकी जो सेटिंग्स हैं वो हमें जावास्क्रिप्ट में करनी होगी। तो उसके लिए मैं जाऊंगा, इसको मिनिमाइज़ करूंगा और स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर जाऊंगा और स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर ये कोड मैं जो यहाँ पे डाल रहा हूँ, ये मैं हर बार लिखता हूँ तो मैं इसको पूरा नहीं लिखूंगा। This is the same code जो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इसको मैं सेव करता हूँ, यहाँ जाता हूँ और बूम, यहाँ पे मेरा जो आइकन है वो किसी रीज़न से दिखाई नहीं दे रहा है। Let me quickly check what's wrong with this. Okay guys, तो हमने एक मिस्टेक की है। 1000 पिक्सल पे हमें यहाँ पे एक प्रॉपर्टी ऐड करनी होगी, क्योंकि हमने क्या किया कि इसको हमने यहाँ पे नन किया हुआ है, बट यहाँ पे जो 1000 मैक्स विड्थ है, मीडिया क्वेरीज यहाँ पे लगाई, हमने इसको वापस से इसकी विजिबिलिटी ऑन नहीं की। तो उसके लिए मैं जाऊँगा अपने कोड एडिटर पे और इसकी जो विजिबिलिटी है, ठीक है, उसको ऑन कर लूँगा। वन थाउजेंड पिक्सल पे मुझे जाना है, ठीक है, आ, ये रहा हमारा वन थाउजेंड पिक्सल और इसके अंदर टॉगल बटन करेंगे हम डिस्प्ले ब्लॉक, ठीक है, इसको किया सेव, यहाँ गया and boom it is visible. अगर मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे मेरा कंटेंट दिखाई देता है, ठीक है। तो guys that's it for this video. I hope आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। If you like this video make sure you like it. अगर आपको कोई भी कमेंट में क्वेश्चन हो तो make sure you ask that in the comment section. और इसका ये जो लेआउट है जिसका डिज़ाइन मैंने जहाँ से डाउनलोड किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आपको डिज़ाइन मिल जाए, वो डिज़ाइन देख के इस website को बना सकते हैं। On that note guys, thank you so much for watching and that's it for this video. अगर आपने अभी तक भी Free Training ज्वाइन नहीं की हो, make sure you do that and I will go to see you guys next in next video. Bye bye.